Hello friends, jigisha'skitchen में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी है खीचू। खीचू हम बनाएंगे माइक्रोवेव में। ये गुजराती डिश है। गुजरात में ये बहुत ही फेमस है खीचू और सबको ये बहुत पसंद आता है। हमारे यहाँ अहमदाबाद में अगर कई भी जगह एग्जीबिशन हो, मेला लगा हो, काइट फेस्टिवल हो या फ्लावर शो हो, हर जगह पर ये खीचू मिल जाता है और सबको ये बहुत पसंद आता है। सब बड़े चाव से ये खीचू को खाते हैं। खीचू गैस पर भी बन जाता है, लेकिन आज मैं माइक्रोवेव में बनाऊंगी। बहुत ही जल्दी से बन जाता है। तो चलो देखते हैं कि खीचू बनाने के लिए हमें किन-किन सामग्री की आवश्यकता रहेगी। फ्रेंड्स, रेसिपी देखने के बाद अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और हाँ, मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी कर देना। तो चलो बनाते हैं गुजराती ट्रेडिशनल डिश खीचू। यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच तिल लिए हैं, बहुत ही कम मात्रा में जीरा, एक छोटी हरी मिर्च को पानी से वॉश करके कट कर लिया है। ये पापड़ का खार है, दो चुटकी जितना। ये कोरिएंडर लीव्स, मूंगफली का तेल और नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। यहाँ पर मैंने 1 कप चावल का आटा लिया है। जितना हम चावल का आटा लेंगे, जिस नाप से उसी नाप से 5 नाप हमें पानी लेना है। मतलब कि अगर हम 1 कटोरी चावल का आटा लेंगे तो 5 कटोरी पानी। यहाँ पर मैं चावल के आटे को एक कटोरी में निकाल रही हूँ और उसी नाप से मैं 5 कप पानी डालूंगी। अगर आप कटोरी का यूज़ करते हैं तो 1 कटोरी चावल का आटा तो 5 कटोरी पानी। देखिए, ये मैं 5 कप पानी लेती हूँ। ये 3, ये 4, इस तरह से 5 कप पानी हमें चाहिए। 1 कटोरी चावल है, 1 कप चावल है इसके सामने। अब मैं इस पानी में तिल डालूंगी। जीरा को हम हाथ से थोड़ा मसल के डालेंगे ताकि इसकी फ्लेवर अच्छे से आए। इस तरह से करके थोड़ा डालें। अब मैं हरी मिर्च डालूंगी। नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे।
धनिया पत्ती को, कोरिएंडर लीव्स को थोड़ा कट करके डालेंगे। थोड़ा हम गार्निशिंग के लिए बचा के रखेंगे। एक छोटी चम्मच मूंगफली का तेल। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, खीचू में मूंगफली का तेल ही बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसे पाँच मिनट मिनट के लिए माइक्रोवेव करूँगी। पाँच मिनट हो गई है। हमारा पानी उबलने लगा था अच्छे से, इसके अंदर बबल्स भी आ गए थे। अब मैं इसमें पापड़ खार डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये पापड़ का खार नहीं है तो आप इनो फ्रूट सॉल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, इनो भी डाल सकते हैं। अब मैंने इसके अंदर चावल का आटा डाल दिया है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें लम्स ना रहे, इसी तरह से हमें इसे मिक्स करना है। इसे मिक्स करने के बाद मैं छः मिनट के लिए फिर से इसे माइक्रोवेव में रखूँगी। बीच में दो बार निकाल के मैं इसे इस तरह से मिक्स करके फिर माइक्रोवेव में रखूँगी। देखिए, मैं छः मिनट के लिए माइक्रोवेव में रखूँगी। मैंने इसे छः मिनट के लिए माइक्रोवेव में रखा था, लेकिन बीच में हमें दो बार इस तरह से इसे निकाल के हिलाना है और वापस रख देना है माइक्रोवेव में। बीच में निकालने से पहले एक बार इसे स्टॉप करें, इसके बाद में निकालें। अब मैं वापस रख दूंगी। अब मैं इसे दोबारा से हिलाऊंगी। माइक्रोवेव को एक बार स्टॉप करें, इसके बाद में ही बाउल निकालें। इस तरह से मिक्स करके वापस रख दे। देखिए, अभी हमें एक मिनट और माइक्रोवेव चलाना होगा। छः मिनट में मैंने दो बार ये निकाले हैं, पहले तीन मिनट के बाद और फिर से तीन मिनट के बाद। छः मिनट हो चुकी है। फिर से मैं एक मिनट रखूँगी। एक मिनट के बाद देखेंगे कि हमारा खीचू बनकर तैयार हो गया है। कुल सात मिनट लग गए हैं खीचू को तैयार होने में।
पहले हमने पानी पाँच मिनट के लिए उबलने रखा था। इसके बाद सात मिनट में ये खीचू तैयार हुआ है। कुल बारह मिनट लग गए हैं खीचू को रेडी होने में। देखिए हमारा खीचू बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक डिश में निकालूँगी। इसे गर्मा गर्म ही खाना है। ये गर्मा गर्म खाने में ही बहुत टेस्टी लगता है। मैंने खीचू को कांच के बाउल में बनाया था, इसलिए टाइम ज़्यादा लगा है। अगर आप प्लास्टिक का बाउल यूज़ करेंगे तो कम समय में बन जाएगा, लेकिन प्लास्टिक हमारी सेहत को नुकसान करता है, इसलिए प्लास्टिक का यूज़ ना करें और कांच का ही बाउल का यूज़ करें। देखिए, खीचू को मैंने निकाल दिया है। अब मैं इसके ऊपर मूंगफली का तेल डालूँगी। ये कच्चा तेल है। आचार मसाला स्प्रेड करूँगी, इससे बहुत टेस्टी लगेगा। खीचू हमारा बनके तैयार हो गया है। मैंने इसके ऊपर धनिया पत्ती से गार्निशिंग किया है। बहुत ही टेस्टी खीचू तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।